स्टूडेंट्स, PARAVET की डिजिटल क्लासेस में स्वागत है आपका। और आज हम AVFO मध्य प्रदेश के लिए microbiology subject, veterinary microbiology subject के कुछ क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। ये क्वेश्चंस पूर्णतया AVFO के लिए बनाए गए हैं, उसी पैटर्न के पर आधारित है। पहला क्वेश्चन है, यह रोग कोई सा रोग है, उसके लक्षण यहाँ पर दिए हुए हैं और उसको हमको चयन करना है ये किस रोग के लक्षण है। यह रोग सामान्यतः छोटे रुमांथी, छोटे रुमांथी मतलब स्मॉल रूमिनेंट्स, स्मॉल रूमिनेंट्स में आते हैं भेड़ और बकरी को अधिक प्रभावित करता है तथा यह रोग रेट्रोवायरस फैमिली के लेंटीवायरस सदस्य के कारण होता है। यह वायरस भेड़ों में एंसेफेलाइटिस, आर्थराइटिस और लिम्फोप्रोलिफेरेटिव रोग का कारण बनता है। रोग की पहचान करें। यहाँ पर चार ऑप्शंस दिए हुए हैं, मेडी, विस्ना, ओवाइन प्रोग्रेसिव निमोनिया और फोर्थ है ऑल ऑफ अबोव। तो देखिए दिए हुए ऑप्शंस से हम ये मूल्यांकन करते हैं कि ये लक्षण जो दिए हुए हैं ये मेडी और विस्ना के हैं। मेडी और विस्ना ये डिजीज होती है और ये भेड़ में होने वाली, इसमें न्यूमोनिया भी होता है। तो इस बीमारी में इस लक्षण है ओवाइन प्रोग्रेसिव न्यूमोनिया। तो यहाँ पर मेडी विस्ना कई बार एक साथ भी हम लिख देते हैं, मेडी विस्ना, मेडी विस्ना डिजीज बोल सकते हैं या मेडी और विस्ना अलग-अलग कह सकते हैं। तो यहाँ पर बीमारी एक ही है जिसके ये तीन नाम है। तो इस क्वेश्चन को देने का उद्देश्य इतना ही है कि हमें ये लक्षण पता चल गए और इस बीमारी का पता चल गए, इस बीमारी में ये लक्षण आते हैं। मीन्स इस बीमारी में मेनली एंसेफेलाइटिस होता है, यानी मस्तिष्क में सूजन, और साथ में न्यूमोनिया भी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कबूतर की बीट में पिजन जो फिशेज होती है, पिजन की जो बीट होती है कबूतर की, उसमें कौन सा फंगस प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, कौन सा कवक पाया जाता है सबसे ज्यादा? तो देखिए दिए गए ऑप्शंस में आंसर हो जाएगा क्रिप्टोकोकस नियोफॉर्मिस, ये वाला फंगस सबसे ज्यादा मिलता है। अब इस क्वेश्चन को दिए जाने का उद्देश्य क्या है? ये क्रिप्टोकोकस नियोफॉर्मिस है, ये, ये फंगस कबूतर की बीट में पाया जाता है और कबूतर की बीट में से मनुष्य में इसका संक्रमण हो जाता है, मानव के फेफड़ों में भी। तो इसके काफी सारे केसेज आते हैं। मीन्स ये एक सेंसिटिव काफी महत्वपूर्ण बीमारी है। ट्रीटमेंट के लिए एंटीफंगल ड्रग्स यूज करनी पड़ती है। सामान्यतः इसका इन्फेक्शन नहीं होता है, लेकिन जिन लोगों की इम्यूनिटी कमजोर होती है और वो लोग कबूतरों के बीटों वाले स्थानों को साफ करते हैं, तो उसमें से जो उड़ने वाली जो डस्ट है वो उनके फेफड़ों में चली जाती है। तो ये मेडिकल इंपॉर्टेंस का भी रोग हो गया और वेटनरी इंपॉर्टेंस का भी हो गया।
तो यहाँ पर हो गया क्रिप्टोकोकस नियोफॉर्मिस, ये फंगस है और इस फंगस की ट्रीटमेंट के लिए क्या लेना पड़ता है? एंटी फंगल ड्रग्स जैसे इट्राकोनाजोल, कीटोकोनाजोल, फ्लूकोनाजोल, ये औषधियाँ लेनी पड़ती है। थर्ड क्वेश्चन है pearl of string test. Pearl मतलब मोती, ऑफ स्ट्रिंग मोतियों की लाइन या मोतियों की माला। ऐसा टेस्ट किस जीवाणु के लिए किया जाता है? तो दिए गए ऑप्शंस में आंसर है इसका एंथ्रेसिस, मींस बेसिलस जो होता है बैक्टीरिया, बेसिलस बैक्टीरिया इसकी कई प्रजातियां हैं, उसमें से एक प्रजाति बेसिलस एंथ्रेसिस है जो कि एंथ्रेक्स रोग पैदा करती है। बेसिलस एंथ्रेसिस, एंथ्रेसिस ये वाला जो बैक्टीरिया होता है ये पेनिसिलिन के प्रति ससेप्टिबल होता है। पेनिसिलिन जो एंटीबायोटिक है, और पेनिसिलिन की जो कम कंसंट्रेशन में, लगभग इतनी कंसंट्रेशन में ये क्या करता है, ये इस बैक्टीरिया के जो स्पोर्स हैं वो फूल जाते हैं इस तरह से, और फूल करके ऐसे एक रेखा में इस तरह से चिपक जाते हैं। मींस एंथ्रेक्स के जो स्पोर्स हैं इस तरह से पेनिसिलिन जब कम कंसंट्रेशन का माध्यम होता है तो उन उसको ये एब्जॉर्ब करके और इस तरह से ये स्ट्रिंग बना लेता है, यानी मोतियों की एक माला जैसी संरचना, ये रेखा जैसी संरचना बना लेता है। और ये वाला टेस्ट है इस एंथ्रेक्स के लिए रैपिड टेस्ट है, रैपिड टेस्ट फॉर एंथ्रेक्स के डिटेक्शन के लिए, यानी जो एंथ्रेक्स के लिए टेस्ट किया जाता है, एस्कोली टेस्ट किया जाता है, मैकफेडन रिएक्शन होती है, उनसे भी फास्ट टेस्ट है ये पर्ल ऑफ स्ट्रिंग टेस्ट। और इसमें क्या किया जाता है, पेनिसिलिन का एक कम कंसंट्रेशन वाला माध्यम बनाया जाता है और उसमें ये बेसिलस बैक्टीरिया या उसमें डाला जाता है उस कल्चर में, पेनिसिलिन वाले में, या फिर पेनिसिलिन को इसके कल्चर में डाला जाता है। इसके, इसमें इसके स्पोर्स फूल करके और एक रेखा बना लेते हैं, तो पर्ल ऑफ स्ट्रिंग टेस्ट कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है ब्लू आई डिजीज से संबंधित असंगत तर्क है। Which is incorrect about blue eye disease. देखिए ब्लू आई डिजीज ये सुअरों का एक रोग है, बिल्कुल सही है, यह सुअरों को सर्वाधिक प्रभावित करता है, पिग्स में होने वाला रोग है, यह रूबेला वायरस से होता है, बिल्कुल सही है, यहाँ पर ये रूबेला वायरस से ही होता है। इस रोग में सुअरों में कॉर्नियल ओपेसिटी मीन्स कॉर्निया का अपारदर्शिता हो जाती है। तो यहाँ पर सारे ही संगत है, तो आंसर हो गया कोई नहीं। मीन्स तीनों आपको यहाँ पर एक तरह से इस क्वेश्चन में ब्लू आई डिजीज पढ़ा दी गई है, ब्लू आई डिजीज से संबंधित जो चीजें इंपॉर्टेंट है वो पूछी जाती है, उन्हें आपको बता दिया गया है।
ब्लू आई डिजीज से संबंधित असंगत तर्क है, तो ये तीनों ही संगत है। सुअरों में होती है, रूबेला वायरस से होती है और कॉर्नियल ओपेसिटी आ जाती है। इसमें तीनों इंपॉर्टेंट बातें आपके आ गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हेरिंगबोन की उपस्थिति किस विषाणु में देखी जाती है? हेरिंगबोन क्या होता है? पहले तो हेरिंगबोन का मतलब होता है इस तरह का एक पैटर्न होता है, जैसे कपड़े की सिलाई होती है, कपड़े में जो फैब्रिक्स होता है, फैब्रिक्स की जो सिलाई होती है या फैब्रिक्स की जो अरेंजमेंट होती है वो हेरिंगबोन पैटर्न होता है। हम देख लेते हैं herringbone pattern. Herringbone pattern देखिए यहाँ पर इस तरह का होता है, ये आपके सामने है, को हमने बड़ा किया। ये वाला जो पैटर्न है ये हेरिंगबोन पैटर्न है। टाइल्स पे भी देखने को मिलता है, ये कपड़े की फैब्रिक्स का भी होता है इस तरह का पैटर्न। अब क्वेश्चन हम पढ़ते हैं क्या है, हेरिंगबोन पैटर्न किस वायरस में देखा जाता है? तो देखिए ये हेरिंगबोन पैटर्न दिखाई देता है इस दिए गए ऑप्शंस में पैरामिक्सो वायरस में। पैरामिक्सो वायरस का जो न्यूक्लियो कैप्सिड होता है, इसका जो अरेंजमेंट होता है, न्यूक्लियो कैप्सिड का अरेंजमेंट इस तरह से होता है, इस तरह से, इस तरह से होता है, तो इसको हेरिंगबोन पैटर्न कहा जाता है। तो क्वेश्चन बिल्कुल आपको याद रखने की बात है कि पैरामिक्सो वायरस में क्या देखा जाता है, हेरिंगबोन पैटर्न देखा जाता है। सामान्यतः यह रोग सुअरों को प्रभावित करता है। रोग रोग का प्राथमिक कारण स्टेफाइलोकोकस हाइकस है बैक्टीरिया। यहाँ पर ये बैक्टीरिया दे रखा है स्टेफाइलोकोकस हाइकस, इस बैक्टीरिया से होने वाला कोई रोग है। सामान्यतः ये बैक्टीरिया बिल्कुल यह पैथोलॉजिकल रूप से डर्मेटाइटिस उत्पन्न करता है। रोग की पहचान करें तो सुअरों में होने वाली एक बीमारी है, तो इसमें ग्रीसी पिग डिजीज है, बिल्कुल सही है, ये स्टेफाइलोकोकस हाइकस ग्रीसी पिग डिजीज करता है। एक्जुडेटिव एपिडर्मेटाइटिस, इसको तो हम वैसे भी पहचान सकते हैं, ग्रीसी है, एपिडर्मिस में सूजन आएगी, थोड़ा थोड़ा एक्जुडेट निकलेगा, यानी एपिडर्मेटाइटिस हो गया। मार्माइट डिजीज भी कहते हैं इसको। मार्माइट डिजीज का मतलब स्किन से होने वाली एक प्रकार की बीमारी है मार्माइट डिजीज। यहाँ पर दिए गए जो बीमारियां, बीमारियों के नाम है, ये एक ही बीमारी से संबंधित है और वो बीमारी आपके सामने दी हुई है ग्रीसी पिग डिजीज, और उसका रोग कारक दे दिया है यहाँ पर स्टेफाइलोकोकस हाइकस। अब ये बीमारी होती कैसे है? ये सार्कोप्टिस नाम की सार्कोप्टिस नाम की जो माइट होती है, उस माइट के काटने से इस बैक्टीरिया का इन्फेक्शन होता है। आपको पहले भी बताया जा चुका है, स्टेफाइलोकोकस बैक्टीरिया स्किन के ऊपर रहने वाला सबसे ज़्यादा मात्रा में पाया जाने वाला बैक्टीरिया है। ये हम जैसे मानव है, हम नहाते नहीं है, कुछ दिन या फिर कुछ घंटों में, छः घंटे के अंदर ये शरीर के स्किन के ऊपर पनप जाता है। कई बार आंखों में बिना धुली हुई अंगुलियां दे ली या इस तरह के हम इन्फेक्शंस को ये कैरी करते हैं। तो चाहे जानवर हो चाहे इंसान हो, इनकी स्किन पर ये बहुत जल्दी पनपने वाला बैक्टीरिया है स्टेफाइलोकोकस। ये ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया होता है और अंगूर के गुच्छे जैसी संरचना वाला ये बैक्टीरिया है। और आपको ये पता होना चाहिए, ये बैक्टीरिया मैस्टाइटिस भी कॉज करता है। भारत में सबसे ज़्यादा जो मैस्टाइटिस होती है वो इसी बैक्टीरिया से होती है, स्टेफाइलोकोकस बैक्टीरिया से। तो ये बैक्टीरिया काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और ये जो बीमारी है ग्रेसी पिग डिजीज, एक्सुडेटिव एपिडर्मेटाइटिस और साथ में मार्माइट डिजीज, तो ये सभी बीमारी एक ही है। असंगत का चयन करें, मीन्स विच इज अनट्रू, कौन सा इसमें से गलत है। देखिए डाई डाइन स्टेन जो होती है ये माइकोप्लाज्मा के लिए काम में ली जाती है। तो डाइन स्टेन साथ में प्रोटियस के लिए भी काम में ली जाती है। प्रोटियस जो बैक्टीरिया होता है उसके लिए भी की, की जाती है। यहाँ पर दूसरा है फोंटाना स्टेन स्पाइरोकीट के लिए ली जाती है, बिल्कुल ठीक है। और मैची वेलो स्टेन क्लेमाइडिया के लिए ली जाती है। यहाँ पर थोड़ा सा ये रॉन्ग है, ये रिकेट्सिया के लिए ली जाती है मैची वेलो स्टेन। और एसिड फास्ट स्टेन में भी थोड़ा सा क्लियर कट इन्होंने नहीं दिया। यहाँ पर आ, ये एसिड फास्ट स्टेन माइकोबैक्टीरियम के लिए काम में ली जाती है। तो वैसे तो ये बहुत अच्छा क्वेश्चन तो इसको नहीं कह सकते, क्योंकि यहाँ पर दो बैक्टीरिया इधर आ गए। माइकोप्लाज्मा क्या है, बैक्टीरिया ही है, सेलवाल लेस बैक्टीरिया को हम माइकोप्लाज्मा कहते हैं, साथ में प्रोटियस भी आ गया। और यहाँ पर एसिड फास्ट में जो मेन बैक्टीरिया होता है माइकोबैक्टीरियम, जो टीबी का बैक्टीरिया होता है या फिर जोनिस डिजीज का बैक्टीरिया होता है, तो यहाँ पर वैसे दिए गए आंसर के हिसाब से तो यही आया है, आया हुआ है, एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है, उसमें यही माना गया है। बाकी बहुत अच्छा क्वेश्चन जब कहते हैं, जब यहाँ पर एसिड फास्ट में माइकोबैक्टीरियम आता और डाइन जो फेमस है माइकोप्लाज्मा के लिए ज़्यादा फेमस नहीं, प्रोटियस के लिए ज़्यादा फेमस है। तो आंसर हो गया मैचीवेलो स्टेन। बैक्टीरिया जो सामान्यतः इतने टेम्परेचर, मतलब ज़्यादा हो गया टेम्परेचर काफ़ी, 50-55 डिग्री पर वृद्धि करते हैं। देखिए बैक्टीरिया के लिए सबसे अच्छा जो टेम्परेचर होता है 37 डिग्री। मानव शरीर का जो बॉडी टेम्परेचर है वो बैक्टीरिया की ग्रोथ के लिए सबसे अच्छा टेम्परेचर है। और इंक्यूबेट करते हैं तब भी यही टेम्परेचर रखते हैं, इंक्यूबेशन जो चैम्बर होता है उसके अंदर।
अब यहाँ पर ज़्यादा टेम्परेचर है 50 से 55, तो इस टेम्परेचर पर कौन सा बैक्टीरिया वृद्धि करता है? देखिए साइक्रोफाइल्स क्या होते हैं? वे बैक्टीरिया जो ठंड में वृद्धि करते हैं, यानी सर्दी में जब कम टेम्परेचर होता है तो उनको साइक्रोफिल्स कहते हैं। मीजोफिल्स जो मध्यम तापमान पर वृद्धि करते हैं, मध्यम तापमान, मीजो, मीजो मतलब मध्य का, और थर्मोफिल्स जो टेम्परेचर लविंग होते हैं, थर्मो लव लविंग होते हैं टेम्परेचर को, यानी अधिक टेम्परेचर में वृद्धि करते हैं। तो यहाँ पर आंसर आ गया ये। हेलोफिल्स क्या होते हैं? हेलो वर्ड किसके लिए आता है? हेलो का मतलब होता है धूप, सूर्य की धूप। तो सूर्य की धूप में जो ग्रोथ करते हैं उनको हेलोफिल्स कहते हैं। तो यहाँ पर आंसर आ गया थर्मोफिल्स। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, किस वैज्ञानिक ने एक उच्च रिजोल्यूशन माइक्रोस्कोप को विकसित किया जिससे उन्होंने कई सूक्ष्मजीवों को खोजने और रिकॉर्ड करने में में सक्षम बनाया? अब यहाँ पर वैसे अगर हम इतिहास की तरफ जाते हैं तो कोई ल्यूवेनहॉक ने कोई बहुत अच्छा माइक्रोस्कोप नहीं बनाया था। आंसर तो इसका ल्यूवेनहॉक है। यहाँ पर ये ल्यूवेनहॉक आंसर हमने निकाला कहाँ से? कई सूक्ष्म जीवों को खोजने, इस लाइन से हमने ये आंसर निकाल लिया ल्यूवेनहॉक है, क्योंकि आपको पता है ल्यूवेनहॉक को फादर ऑफ माइक्रोबायोलॉजी कहा जाता है। सबसे पहले इन्होंने बहुत ज़्यादा प्रयास किया था, बैक्टीरिया को भी इन्होंने खोजा था, इसलिए हम यहाँ पर इसके अकॉर्डिंग आंसर निकालेंगे। हाँ, हम ये कह सकते हैं उस समय का ये उच्च रिजोल्यूशन का था, उस समय का था। तो आज की तारीख में आप इसको ल्यूवेनहॉक के माइक्रोस्कोप को उच्च रिजोल्यूशन का नहीं कह सकते। तो आंसर क्या हो गया इसमें? ल्यूवेनहॉक। बाकी वैज्ञानिकों का तो आपको पता है, लुइस पाश्चर जिसके बारे में हमने डिस्कस किया था, पाश्चुराइजेशन की खोज करता, रेबीज की वैक्सीन को बनाने वाले Robert Hooke, father of cytology, साथ में सेल की खोज की थी जो कि निर्जीव कोशिका थी, माइक्रोग्राफिया नाम की पुस्तक लिखी थी रॉबर्ट हुक ने। और रॉबर्ट कोच जिन्होंने कोच पोस्टुलेट दिए थे, रॉबर्ट कोच काफ़ी फेमस है। इन्होंने एचएस का जो बैक्टीरिया होता है, सॉरी एंथ्रेक्स का जो बैक्टीरिया होता है जिसको हम कहते हैं बेसिलस एंथ्रेसिस, उसकी खोज की थी और इसीलिए इसको कॉच डिजीज भी कहा जाता है साथ में। नेक्स्ट, निम्न में से ब्रिक शेप वायरस कौन सा है? यानी ईंट की जैसा वायरस, इस तरह से ईंट का जैसा पैटर्न जो रखता है, तो इसमें पॉक्स वायरस जो है वो ब्रिक शेप है। अगर आपसे पूछा जाए टोबैको वायरस क्यों फेमस है, टोबैको मोजेक वायरस की जो है खोज सबसे पहले हुई थी। आपसे पूछा जाए विषाणु की खोज किसने की थी, विषाणु की खोज इवेनोवस्की नामक वैज्ञानिक ने की थी। प्रथम खोजा गया विषाणु कौन सा था, तो ये टीएमवी का जो विषाणु है टोबैको मोजेक वायरस, ये सबसे फर्स्ट डिस्कवर किया गया वायरस था। साथ में आपसे पूछा जाए कि सबसे पहले खोजा गया जंतु विषाणु कौन सा था, तो आपको आंसर देना पड़ेगा एफएमडी का जो पिकोरना वायरस होता है, जिसको हम एफ्थस वायरस भी कहते हैं।
वो सबसे पहले खोजा गया जंतु विषाणु था, एनिमल वायरस था। नेक्स्ट, हाँ, पारो के बारे में आपको पता है, एक बहुत छोटा वायरस होता है डॉग्स के अंदर, पारो वायरल डिजीज, पारो वायरल इन्फेक्शन करता है। रेबीज के बारे में आपको पता है, ये बुलेट शेप वायरस होता है, बहुत कॉमन बातें हैं ये। टाइप सेकंड हाइपर सेंसिटिविटी का उदाहरण है। ये जो दी हुई है रिएक्शंस, इसमें से कौन सी रिएक्शन सेकंड टाइप की हाइपर सेंसिटिविटी से संबंधित है? तो इसमें A B O blood group, आपको पता है हाइपर सेंसिटिविटी की चार प्रकार की होती है reactions, type first, type second, type third and type fourth. Type first में वो जो इम्यूनोग्लोबुलिन ई मीडिएटेड होती है, जो कि फास्ट एलर्जिक रिएक्शंस होती हैं, वो होती हैं। टाइप सेकंड में ये ब्लड ग्रुप से है, कुछ बीमारियां जैसे माइस्थीनिया ग्रेविस है, इस तरह की बीमारी आती है। टाइप फोर के अंदर आपको पता है delayed type of hyper sensitivity आती है, जैसे ट्यूबरक्लोसिस जो बीमारी होती है टीबी वाली, वो delayed type of hyper sensitivity का उदाहरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया ट्रांसफॉर्मेशन यानी रूपांतरण की खोज की थी। तो सबसे पहले रूपांतरण क्या होता है? बैक्टीरिया कोई फ्री फ्लोटिंग, कोई फ्री में पड़े डीएनए को बैक्टीरिया का जो जेनेटिक मटेरियल है, जैसे मान लीजिए ये है, ये डीएनए, ये जीन है कुछ, इन जीन को ये इसमें ऐड कर लेता है, इसे ही रूपांतरण या ट्रांसफॉर्मेशन कहते हैं। और इसकी खोज की थी ग्रिफिथ, बहुत फेमस क्वेश्चन है, ग्रिफिथ ने ट्रांसफॉर्मेशन की खोज की थी। ट्रांसफॉर्मेशन का मतलब है कुछ जीनों को अपने डीएनए में इनकॉर्पोरेट कर लेना। नेक्स्ट है cell line of animal origin कौन सी है? सबसे पहले सेल लाइन का पता होना चाहिए, सेल लाइन क्या होती है? ये कल्चर होते हैं सेल्स के, सेल्स के कल्चर होते हैं। अब सेल्स के कल्चर जो कि ऑर्गन्स को डेवलप करने के लिए या फिर आ, बनाने के लिए काम में आते हैं। तो ये हेला जो है ये तो है ह्यूमन की, मानव के लिए, और ये एमडीबी के और एम एमडीसी के ये दोनों एनिमल्स की सेल लाइंस हैं। वैसे सेल लाइंस हर जानवर की, जैसे पिग्स के लिए भी डेवलप की जाती है, सबके लिए होती है, लेकिन इनमें आपको ध्यान रखना है। आंसर क्या आ गया? बी एंड सी बोथ। निम्न में से medusa head forming colony, medusa head का आपको याद रखना है, ध्यान रखना है, ये बेसिलस एंथ्रेसिस यानी एंथ्रेक्स के बैक्टीरिया के लिए ही ये मेड्यूसा हेड जो वर्ड है ये काम में लिया जाता है। बाकी एक जगह और ध्यान रखना आप, जैसे क्लोस्ट्रीडियम के जो टिटेनाई के बैक्टीरिया होते हैं, क्लोस्ट्रीडियम टिटेनाई के, ये कैसे होते हैं, इसके जो स्पोर होते हैं इस बैक्टीरिया के, वो टेनिस के रैकेट जैसे होते हैं, या फिर हम इसको ड्रम स्टिक भी कह सकते हैं, ड्रम स्टिक लाइक भी होते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुर्गी में थ्रश रोग का कारण है, रोग कारक है। तो पहली बात तो थ्रश को क्या कहते हैं, ये थ्रश होता क्या है? ये थ्रश होता है एक फंगस होती है कैंडिडा ये रहा, इस कैंडिडा एल्बिकेंस का इन्फेक्शन होता है तो मुर्गी के मुंह में या पक्षियों में किसी में भी हो सकता है, टर्की में भी होता है, मुर्गी में भी होता है, कई पक्षियों में होता है। तो मुख गुहा के अंदर यानी ओरल कैविटी के अंदर, साथ ही साथ जैसे ग्रासनाल की बात करें और क्रॉप की बात करें और आंत की बात करें तो इसमें अंदर वाइटिस वाइटिस हो जाता है, एक सफेद रंग की परत सी बन जाती है और वो सफेद रंग की परत इस फंगस का इन्फेक्शन होता है, कौन सी का, कैंडिडा एल्बिकेंस का। और इस बीमारी को थ्रश भी कहते हैं, इसको मोनालिएसिस भी कहते हैं, इसको थ्रश भी बोलते हैं और इसको कैंडिडाइसिस भी बोलते हैं। तो इस डिजीज में देखिए क्या-क्या लक्षण आएंगे। मुर्गी चुगना या दाना चुगना या खाना बंद कर देगी, साथ में फंगस के कारण वेट लॉस होगा और काफ़ी सारे एबनॉर्मलिटीज क्रिएट होंगी। तो इसमें क्या किया जाता है, एंटी फंगस सॉल्यूशंस को मुर्गी के फीड में मिला दिया जाता है। तो आज हमने बहुत ही अच्छे माइक्रोबायोलॉजी के पंद्रह क्वेश्चन पढ़े, तो आप इसका लाभ लेंगे। देखिए हम स्पेशली किसी स्टेट के लिए, किसी एग्जाम के लिए स्पेशली वर्क करते हैं। तो यहाँ पर जैसे आपको दिए गए क्वेश्चन है वो स्पेशली AVFO के लिए बनाए गए हैं, तो आपको ये ज़रूर लाभप्रद होंगे। धन्यवाद।